नमस्कार आप देख रहे हैं द्रस्तक 24 आज हम आपको बताएंगे हबल टेलिस्कोप क्या है और इसके द्वारा कैसे बौनी आकास गंगा की खोज की गई तो पहले आपको बताते हबल टेलिस्कोप क्या है हबल टेलिस्कोप यानी दूरवीन अर्थार्थ हबल अंतरिक्ष दूरदर्शी वास्तम में एक खगोली दूरदर्शी है जो अंतरिक्ष में कृत्यम उपग्राय की रूप में स्तित है इसे 25 अप्रेल सन 1990 में अमेरिका अंतरिक्ष यान डिसकवरी की मदद से इसकी कक्षा मे स्थापित किया गया था हबल दूरदर्शी को अमेरिका अंतरिक्ष एजन्सी नासा ने यूरोपियन अंतरिक्ष एजन्सी के सहयोग से तयार किया था अमेरिकी खगोली विज्ञानिक एडविन पॉंवेल हबल के नाम पर इसे हबल नाम दिया गया यह नासा की प्रमुक व से किया गया 1990 में से लौंच करने के बाद वैग्जानिकों ने पाया कि इसके मुख्य दर्पड में कुछ कमी आ रही है इसके बाद सन 1993 में इसके पहले सर्विसिंग मिसन पर भेजे गए वैग्जानिकों ने इस दर्पड समस्या को सही किया आपको बता दें यह एक मात्र दू सरचनाओं और उनके चुम्बकी छेत्र की सरचनाओं के अध्यन में किया जाता है भारत ने इस दूरूबीन को बनाने में एकवम इसमें दर्पड लगाने के लिए 2007 में बेल्जियम की कमपिनी AMOS का सयोग लिया 2.6 मीटर चोड़े प्राथमिक दर्पड वाले यह और नेनी इताल से 50 किलो मीटर पस्चिम में अपेच्छाकरत अधिक लावपरत इस्तिती में स्थापित है अब हम आपको हबल टेलिस्कोप द्वारा बौनी आकास गंगा की खोश के बारे में बताते हैं हबल टेलिस्कोप द्वारा तीन करोड प्रकार्श वर्षदूर ब् हमारी आकास गंगा से आकार में बहुत छोटी और धुंदली है नासा का हवल टेलिस्कोप द्वारा तारों के गोले गुच्छे NGC 6752 के भीतर सफेद बौने तारों का अधिन किया गया जिसका उद्देश गोल तारा मंडल की आयू का पता लगाना था बौने आकास गंग कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं देश और दुनिया की ताजा अपडेट के लिए बने रहिए दरस्तक 24 के साथ नमस्कार